Himachal pradesh में कांग्रेस के सभी बागी और निर्दलीय विधायकों के घरों के बाहर केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सीआरपीएफ का पहरा लगा दिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कांग्रेस के छह बागी विधायक थे और तीन अन्य निर्दलीय विधायक जिन्होंने बीजेपी की मदद की थी राज्यसभा के चुनाव में। अब इनके घर के बाहर छह छह सीआरपीएफ के जवान तैनात हैं और साथ ही हर वक्त पहरा देंगे दो दो जवान, जिनकी तीन शिफ्ट में ड्यूटी लगाई गई है। साथ ही आपको ये एक बार याद दिला दें कि राज्यसभा चुनाव एक सीट पर था himachal pradesh में। सब कुछ आंकड़ा कांग्रेस के पक्ष में था, लेकिन उसके बाद देखा गया कि बीजेपी प्रत्याशी की जीत हुई, क्योंकि इसमें छह बागी विधायकों की बड़ी भूमिका थी और तीन निर्दलीय विधायक भी थे जो पहले सरकार के साथ नजर आ रहे थे, लेकिन उसके बाद समीकरण बदल गए। सीआरपीएफ के पहरे में अब इन सभी विधायकों को रखा जाएगा जो बागी विधायक बताए गए हैं। निर्दलीय विधायकों की भी सुरक्षा करेंगे सीआरपीएफ के जवान। 18 दिन से सीआरपीएफ के सुरक्षा घेरे में ये पहले से ही थे, अब उनके परिवार को भी सुरक्षा कवर मिला है, ये भी हमने देखा। आइए एक रिपोर्ट दिखाते हैं इस पर हमारे ब्यूरो मनोज धीमान की।
कांग्रेस के छह बागी विधायकों के घरों पर अब सीआरपीएफ का पहरा लगा दिया गया है। इस वक्त हम सुधीर शर्मा के घर के बाहर मौजूद हैं और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर गेट को बंद कर दिया है। उस गेट के अंदर जो है वो सीआरपीएफ है। सीआरपीएफ इसलिए तैनात की गई है कि इनके घर पर कोई पथराव या कोई बाहर प्रदर्शन ना हो सके और किसी तरह की कोई घटना ना हो, इसके लिए सीआरपीएफ का पहरा जो है वो यहाँ पर कड़ा कर दिया गया है। यहाँ पर अक्सर देखा जाता है कि अगर कोई विधायक इस तरह से बागी होते हैं तो उनके घरों पर केंद्र की तरफ से जो है वो सुरक्षा दी जाती है। तो इसी के चलते जो है सीआरपीएफ का पहरा इनके घरों पर तैनात किया गया है। एक बार ये घर की तस्वीरें भी देख लीजिए। इस घर के अंदर जो है, इस गेट के अंदर जो है वो सीआरपीएफ के जवानों को तैनात किया गया है और सुरक्षा को और ज़्यादा बढ़ाया गया है। यानी कि कहा जा सकता है कि जो अंदर से सूत्रों के हवाले से खबर मिली है, वहां पर 10 जवान जो हैं वो सीआरपीएफ के तैनात किए गए हैं और किसी भी बाहरी व्यक्ति को गेट के अंदर जाने से की इजाज़त नहीं है। कोई भी व्यक्ति जो है वो अंदर नहीं जा सकता। हालांकि जो घर के अंदर हैं उनकी सुरक्षा जो है वो बढ़ाई गई है। धर्मशाला से कैमरामैन अनुज शर्मा के साथ मनोज धीमान, Khabrain Abhi Tak.